नमस्कार आप देख रहे हैं केनियोज इंडिया का खास कारेक्टर मुद्दे की बात और मैं हूँ आपके साथ गरेमा वाजबे देश में परिक्षा कराने वाली एज़िंसी एंटिये अब सवालों के घेरे में आ गई है नीट परिक्षा में गड़बड़ी को लेकर घेरी एंटिये पर यूजी सी एनिटी परिक्षा पर घेर गई है 18 जून को ही नेट की परिक्षा को रद्द कर दिया क्या है सरकार को परिक्षा में गड़बड़ी की सुच्छा मले थी और जिसके बाद सिक्षा मंत्रे ने परिक्षा रद्द करने के अलान कर दिये और NTA एक बार फिर से सवालों के घेरे में आ गया है नेट के बाद नेट की परिक्षा में गड़बड़ी पर NTA पर सवाल उठ रहे हैं तो वहीं शात्रों के भविशे को लेकर विज्जियासत तेज हो गई है कॉंग्रिस ने केंद्र सरकार के किलाफ मोचा कोल दिया है और इनी सब सवालों के बीच आखिर शात्रों के भविशे से खिलवार क्यों हो रहा है आज असी पर करेंगे बादचीत के निए रिपोर्ट दिखाता है देजबे शात्रों के भविशे को लेकर सरकार कितनी सजग है बीते दो परिच्छाओं पर सवाल उठने से इसका अंदाजा आप खुद ही लगा सकते है नीट के बाद UGC नेट के परिच्छा में गडबडी ने चात्रों के भविशे पर संकट खड़ा कर दिया है तो NTA पर भी सवाल खड़े हो गए है नीट परिच्छा का बवाल भी थमा भी नहीं था कि अब केंद्री सिक्षा मंत्री ने UGC नेट परिच्छा में गडबडी के बाद परिच्छा रद करने का एलान किया है जिसको लेकर सियासत भी गर्मा गई है परिच्छार्ती अपने भाईस को लेकर परिचान है तो विपच्छ ने भी सरकार की खिलाब मोर्चा खोल दिया है भारती जंता पार्टी की सरकारें लोग तंत्र के द्वारा चुनी जाती है लीग तंत्र के द्वारा इतने पेपर लीख हो रहे हैं पुलिस की भरतियारों का पेपर, उसके बाद नीट का पेपर, नीट के पेपर में धान लियां और अब यूजी सीनेट का पेपर, अब सरकार कह रहें कि साब ऐसा लीग हो सकता होगा, सीवी आई को जास वूपती है, अरे जो सरकार एक पेपर नहीं करा सकती है, जो देश के भविष्ट के करण धारों के सिक्षा को सुरक्षित नहीं कर सकती है, वो सरकार आखिर देश कैसे चलाएगी, लोगतंत्र कैसे चलाएगी, ये गंभीर विशे, भारती जन्ता पार्टी के नेताओं को चाहिए, भारती जन्ता पार्टी के के केद्री मंत्री को चाहिए, और भारती जन्ता पार्टी के बड़े ओहदेदारों को चाहिए, कि तुरंत नैतिक रस्पॉंसिबिलिटी लेते हुए इस दीफाद है, कल ही नैट यूजिसी की परिक्षा आयोजित हुई पूर्व में इसे पोस्ट पॉन किया गया था और आज इसे निरस्त गोशित कर दिया गया है और यह आशन का जता ही जा रही है कि कही ना कहीं कोई कंप्रोमाइस हुआ है परीक्षा में कोई गड़वड़ी है नैशनल टेस्टिंग एजनसी विवादों के गेरे में हैं और आ आज लाखों छात्रों का बविश्य दाव पर है इसका जवाब के सरकार को देना चाहिए नेट का एक्जाम आप में देखा कि इस बार नेट के जरीए पीच्डी में एडमेशन का एक्जाम में हुआ था लेकिन आज ही उसको कैंसल कर दिया गया एंटे के दौरा मिनिस्ट् इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है हमारी मांग है कि NTA को तुरंत निरस्त किया जाए उसे किसी भी तरह का एक्जाम नहीं लेने दिया जाए और हम सरकार से मांग करते हैं कि NTA पर कारवाई हो कड़ी से कड़ी कारवाई हो और जितने छात्रों के सपनों को मार दिया जा र रहा है उसके खिलाफ आपको कारवाई करना पड़ेगा देश के देश के सबसे बड़े रिसर्च एंटरेंज एक्जाम नेट का पेपर लीक हुआ और आप देख रहे हैं किस तरीके से साड़े नो लाग युवाओ के साथ ये धोका हुआ बार बार मैंने बात करी है कि एंटिये को बैन करो ऐसा क्या लालश एचारडी मिनिस्टर को शिक्षा मंतराले को सता रहा है कि वो एंटिये पर कारवाई करने से घबरा रहे हैं मेरी दुबारे ये इमिजेट मांगे दर्म आने की तैयारी में लगाना चाहिए वो उस समय परिच्छा में अन्मेत्राओं का सिकार हो रहे हैं चात्रों और पैरेंट्स के परिशानियों का अंदाजा लगा पाना मुश्किल है नीट परिच्छा में गलबड़ी का शिकार लगपाग 24 लाक स्टुडेंट हुए जिनमे बहुत दुख भी हुआ क्योंकि इस बार पेपर अच्छा हुआ था पिछले तीन में दे रहा था इसको पिछले दो बस ही इसरूरी बार पेपर मेरा मेंने एक। अगर इस तरीके के पेपर नहीं करा पाएंगी तो बहुत अफसोस हो रहेगा, क्योंकि अभी बीच में नीट का मुद्दा चल ला था, उसमें भी कई सारी लुपोल्स देखने को मिलें, जिससे बच्चों के अंदर बहुत दिक्कते होती हम लोग काफी सालों से यहां पढ़ नेशनल टेस्टिंग एजनसी यानि NTA ने अपनी साग पर सवाल खड़े कर दिये हैं, हाला कि यह पहली बार नहीं है, युजी सी नेट परिच्चा का आयोजन भी नेशनल टेस्टिंग एजनसी NTA ने किया था, पिछले कुछ वर्सों में NTA दोरा आयोजित, विविन पर सामने आई, और नेट के बाद नेट के परिच्चा सवालों के घेरे में आने से NTA की साग पर बट्टा लग गया है, सवाल है अगिर बार बार चात्रों के भविस से खिलवार क्यों हो रहा है, NTA की साग पर बट्टा क्यों लग रहा है, एक के बाद एक परिच्चा में गलबड़ी क्यों सामने आ रही है अगे पाइच्छाओं की सुचिता के लिए सरकार कोई ठोस कदब कब उठाएगी इस्पेशल डेस के न्यूज इंडिया और आज इसे मुद्दे परोगी विस्तार से बाचीत खास ममनों का पैनल हमारे साथ में जूड़ चुका है सबसे पहले इंसाब को रुबुरू कराते हैं हमारे साथ में कुमर जपेंद्र सिंग जी है भारती अजन्ता पार्टी के प्रवक्ता है और अभिशेक बाचपेज ये हमारे साथ में है समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता है और आशितोश मिश्रा हमारे साथ में है खुद परिक्षार्थी है कॉंग्रस के प्रवक्ता हमारे साथ में चर्चा में आके जोड़ेंगे सबसे पहले सवाल कुमर जपेंद्र जी से जपेंद्र जी एक तरफ NTS सवारों के घेरे में है लेकिन सबसे पहला सवाल तो सरकार से ये कि आखर बच्चों के भविश्य के साथ में खिलवार क्यों हो रहा है क्यों उनके तैयारी को पानी फेरा जा रहा है क्यों बार बार परिक्षाही रद हो रही है एक तरफ पेपर लीक मामले में कड़ अक्शन लेने की दुहाई आप लोग देते और खुब तारीफे बटोडने का प्रयास किया जाता है लेकिन दूसरी ओर चाहे पेपर रद दो चाहे पेपर लीक हो ये दोनों किस गती के साथ में आगे बढ़ रहे है या आप भी देख रहे है मुझे लगता है इस पर कुछ कहना की जरूरत ही नहीं है क्यों आखिर ऐसा हो रहा है निश्चित तोर पर चिन्ता जन्नक विशे है युवाओं को देश का भीशे कहा जाता है भीशे के साथ किलवार नहीं होना चाहिए लेकिन यहां हमें ये भी दिहान देना होगा कि पिछले दस वर्षों में एंडिये की गौर्वर्मेंट में जितनी कारवाईयां होई है और जितना पड़दा वाश हुआ है इस तरह के नेक्सिस का आज तक करता ही नहीं होगा और ये परिपाटी जो चैलेंज के अधर रही है ये वास्तम में अपने आप में एक चैलेंज है इसे जड़ से खतम करना आप ये दिखेंगे कि भारते जंता पार्टी की सरकार बहुमत की सरकार अब बनी है पिछले दस वर्षों से केंदर में है और अनेकों राजियों में नकल विरोधी कानून लाकर बाकी चीजें करकर बहुत से अपराजियों को जो युवाओं के भूशे से खिलवा जपेंद्र जी आज इस पर बात नहीं कर रहे हैं कि बीज़पी ने क्या किया है यह सरकार ने क्या किया है आप खुद कह रहे हैं कि हम दो बायर से सत्ता में है और बाबजूद इसके यह बाते करना कि हमने नकल विरोधी कानून बना दिया पेपर लेक जिन लोगों ने किया हमने उन पर साक्ट आक्शन ले लिया उस सबसे क्या फाइदा हुआ बताइए अभी नीट को लेकर बवाल जो है वो ठीक नहीं हुआ था उसके बाद यूजसी नेट को लेकर परिक्शा रद्ध हो गई महज एक दिन के भीतर इंपुट्स मल गए क्या यह पहले नहीं मिल सकते थे सर परिक्शाएं जब बड़ी आ रही है जिनको लेकर एक शात्र कितने लंबे वक्ट से प्रिपरेशन करता है उसका पूरा परिवार उसमें उसके सभी परिवार की लोग संलप्त होते हैं आप समझ रहें कि एक परिक्शा के लिए कितना कितनी लागत लगती अगर प्रैक्टिकली सोचे और सबसे कीमती होता है उसके वक्ट जो उसमें लगाता है उसके बाद आपके एक आदेश के बाद में परिक्शा कैंसल हो जाती है इस से कितना नुकसान होता है हम सहमत हैं हम इंकार नहीं करते हैं हम यह क्यों भूल जाते हैं कि यूपिया गौर्मेंट के समय में सबसे ज़्यादा सीबी आई जाचे हुई हैं इस तरह के नेक्सिस पकड़े गए हैं जो लोग चल दे क्या ये गिनाने के लिए हम चर्चा में बैठते हैं या फिर चर्चा का मकसद क्या है कि आगे चलकर समस्याएं ना कि यह गिनाने के लिए होगा हुई है लेकिन बात है न अगर आप यह किनाएंगे कि यूपिय गौर्वर्मेंट में कितना हुआ तो वो मतलब नहीं है न उस बात का यूपिय में हुआ इसलिए सत्ता में आप बैठे हैं आज आप साथ सेकंड लीचेगा साथ सेकंड लीचेगा जी देखे एंडिय गौर्मेंट में बिलकुल सरकार सकत है चाहे राज्य सरकारे हों केंदर सरकार हों यह एक कोड की तरह है जो यूआओं के भविश्य से खिलवार होता है पर तेक दोश्जी को चिनित करके सलाखों के पर लीक ना हो और इस तरह जो जो रॉंग एक्टिविटीज में लोग हैं उन्हें चिनित कर उनके आसपास के लोगों को किसी भी तरह के परियास को विफिल करना एक छोटे से अपने आर्थिक लाब के लिए देश के लाखों युवाओं का जो बविश्य चौपट करने का सब किया जाता है तो यह सब जो हैं पूरवर्थी सरकारों दौरा पोशित गिरों है हम खुले हम यहां कह रहे हैं सब पोशित गिरों है और इसमें बहुत इसमें आफ यह देखिये तो आप यह OPA की बात करी आपने समाजवादी पार्टी की बात कर दी आपने पस्वाद की थीक है सर ठीक है लेकिन सर हम तो यही कहेंगे ना कोई भी उसमें सनलिप तो चाहे वो विपक्षिदल हो या कोई आम वेक्टी हो हम सर्फ यह चाहते कि परिक्षाय रद्ध ना हों तो आप क्या कर रहे हैं उन लोगों को बकड़ियों परिक्षाओं को रद्ध करने से पहले परिक्षाओं होने से पहले उन पर एक्षन लीजिए सर एक्षन लेने से क्या फर्क पड़ेगा एक्षन लेने से दोश्यों को सजा मिल जाएगी लेकिन क्या जिन बच्चों का नुक्सान हुआ उस नुक्सान को आप कभी पूरा कर पाएंगे तो यह एक्षन पहले क्यों लेकिन उस पर पूरा नहीं होता ठीक के पास अब सफ़ा प्रवक्ता हमारे साथ में अभिशेक बाचपेजी उनका रुकलत है अभिशेक जी साफ तौर पर जपेंद्र जी कहने कि यूपिय की गौर्वर्मेंट के वक्त में तो बहुत कुछ होता था अब हम और यह उन लोगों के द्वारा पोशत माफिया ही है तो इस पर क्या कहेंगे आप सर सीधा आरोप है ठीक है ठीक आप जवाब ले लीजा अभिशेक जी सर्ट नावाद जरीवाजी और मिजरी कवाद की जपेंद्र जी कितारी प्रोफ है कि अधिके अभी जुनों ने सुट में अधिस सा अब इश्यक जी आपकी आवाज कुछ ठीक तरीके से नहीं पहुंच पारी है हम तक अधिया आवाज आप पारी है आपको हां से थोड़ा से अगर लाउड आप बोलेंगे तो ठीक रहेगा जे बोलिए जरीमा जी सबसे बड़ी चीज है कि जपेंद्र जी इस बात को बोल यह सेंटर में रन कर रहे हैं और यह अगर उसके बावजूद अगर आप विपक्स को दोस्त दे रहे हैं तो यह मुझे लगता है कि विपक्स की काम्याबी है और यह आपकी नाकाम्याबी है करता है ठीक है जपेंजी अभी आप जिम्मेदारी अभी आपकी बनती है चाहे जो भी हो मैं तो कहते हूं ना पकड़िये इनको पहले डालिये जिल्म में जो भी कर रहा है उसको लेकिन अभी इस तरीके से सर्फ आरोप लगा देने से कुछ नहीं होता है इसने पल्ला नहीं जड़ा से सकता और प्लीज अभी थोड़ी देर इंतजार करिए उनको बोलने दीजे उसके बात बोलिएगा अब इशेक जी अपनी बात को पूरा कीजे प्लीज प्लीज बीच में नहीं मैं आओंगे आपके पास मैं अब इशेक जी आपके आवाज फिर से नहीं आ रही है मैं निमीजन करना चाहता हूँ जैपेन रिजी से कि कम से कम अपनी बारी का इंतजार करें जल्दी से बोलिए सब्सक्राइब काम है थोड़ा जल्दी से तो अभी ये समझना पड़ेगा कि आपको याद होगा कि एक उत्स हदेश में इनके पूर सिक्षा मंत्री थे उन्हो योगी जी ने उनके उपर कारवाई की ती जब बाकाइदा भारती परिश्चा नहीं कुल थी दो अजा सब्सक्राइब करके आज सब के सब पेपर लिप हुए है जिसकी दिमेदारी कौन लेगा जो आज से लेकर क्या कर एक बार भी आप बढ़ाता जिए बात करने की बात करते लेकिन जो साल नाकामियाब नजर आ रहे हैं कहीं ना कई शातरों के भविशे के साथ में उनकी चीज़़ों को पध्धान ले दिया जा रहा है सरकार अपने खजाने को भरने के लिए भी इस तरीके से भक्तिया निकालती जिसके अर्व रुपए एकत्रित हो जाते है उसके बाद पेपर लिस्टरवादे के ताकि उनको कोई भी पद देना ना पड़े ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है लोटेंगे जपें जी आते परिक्षार्थी है उनकी बास सुन रहते हैं उसके बाद आपके पास ही आएंगे जवाब लेंगे आपसे आश्यतोष मिश्रा हमारे साथ में कुद परिक्षार्थी है बहुत स्वागत आपका अभी आश्यतोष देखिए आपने अभी राजनते कि दलों के दो प्रवक्ता लेकिन आपको कोई फर्क पड़ेगा क्या इससे जो नुकसान आपका हुआ वो पूरा हो सकेगा आपको संतुष्टी मिलेगी क्या मैं आपको पूरी बात बनाओ यह जून का महीना है मेरे सामने करीब दस ऐसे बच्चे थे जो चक्कर आपके गिर गई सिर्फ ऑसिफ गर्मी के कारण और 1-2 km तक जाम लगे पहले परिच्छा केंज बहुत दूर बनाया था वह भी गर्मी के महार में तुसरी बात यह बार बा से निकल कर इतने पैसे रुपय बरबात करके परिच्छा देने जाता है तो यह मिने कि अभी प्रतिपूर तो क्या सरकार देने के लिए अभे तक क्या अक्षिग हो रहे हैं तो और अन्ड ब शेौं से हम क्या उमीद रख सकते हैं और और कोई परिच्ह बता यह मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से चीक है बीजेपी से जपेंद्र जी कुछ कह रहे थे जपेंद्र जी एंटीए एंटीए में क्या ऐसा लोकोल है जो आपके विपक्षी दलों के लोग जो उनके द्वारा पोशित माफिया है जो अभी भी अब तक 10 सालों से जो एक लॉस हुआ है निस्चत तोर से उसकी भरपाई नहीं की जा सकती है वास्तम में ये एक बहुत बड़ी चंता और दुख का विशे है कि जो हमारे बच्चे सालों साल मेहनत करते हैं और इतनी कड़ी मेहनत करते हैं अपने उज्वल भविशे के लिए ये उज्वल लेकिन पूर्वरती सरकारों के समय से जो परिपार्टी चली आ रही है जब लोग इन्वेस्टीगेशन होती है केस की इन्वेस्टीगेशन आगे जाती है तो उसमें जो कडिया निकल के आती है लकनों से तस्वीर आपको उम दिखा रहे हैं जहाँ पर शात्रों के भविशे के खिलवार के बाद में आप देखे किस दरीके से अब शात्रों में गुस्सा नजर आ रहा है और शात्र सापतौर पर प्रदर्शन करनी के लिए लकनों विश्विद्याले की बाहर पहुंचे हुए हैं लकनों से हमारे साथ में हमारे समधता शिवा शर्मा भी जूट चुके हैं शिवा तस्वीरों में सापतौर पर गुस्सा शात्रों के चहरे पर देखा जा सकता है क्य कि लगातार परिक्षाएं रद हो रही है परिक्षाएं लीक हो रही है पेपर लीक हो रही है और इसी के चलते प्रदर्शन हो रहा है देखें बिल्कुल ये लखनों विश्वधियाले के छात्र है जो अलग अलग विंग से हैं जो एनस यूआई से हैं ये आईसा से हैं, FSI से हैं और चात्र सबा के लोग हैं ये सभी लोग आप देख रहे हैं कि किस तरीके प्रदर्शन कर रहे हैं विश्विद्याले के अंदर और रोश यही है कि UGC NET की परिक्षा कल ये सरीके से रद की गई है उसकी CBI जाच की सिफारिश भी की गई है केंद देशों में रद हो चुकी है तो केंदर सरकार का ठिकड़ा फोल ना चाह रहे हैं इनका साफ तौर से तीन मांगे हैं इस प्रदर्शन के जरिए की केंदरी मंद्री धर्मेन प्रधान को इस्तिफ़े की इस्तिफ़े की पेसकश करनी चाहिए दूसरी मांग है कि जो NTD है संस जो उस परिक्षा में अपियर भी हुए है और उसी को लेकर खिंका रोश है हातों में बैनर पोस्टल लिए हुए और सीधे सीधे आप देख सकते हैं कि यह लोगों का रोज परिक्षा होती और बुद्वार को रद हो जाती है तो कई सालों के जो मैनत है वो उनके खराब हो ग कारी हैं वो यहां पर इसेरिये को बैरिकेट कर रहे हैं कि यह जो अभ्यारती है जो छात्र है वो लोग रोड पर ना जाया रोड यादा याद बादेता है और किसी भी तरीके की परिसितियां लॉग और जो कंट्रोल है वो पूरी तरीके से सीमित रहे है विलकुल साथ तो कर लें कर लें कि रिंडिक लें को प्रवक्ता अभी अभी जुड़े हैं मेनाज जी लगातार एंटिय को लेकर सवाल उठ रहे हैं विरोध हो रहा है लखनो की तस्वीर एक तरफ अपने दर्शे को को हम दिखा रहे और दूसरी और अभी जपेंद्र जी हमारे साथ में लें लगाये हैं नहीं ये बिल्कुल गलत है जब से भारती जन्ता पार्टी की सरकार राई हुई है तब से सारे पेपर चाहे पुलिस की भरती हो चाहे कोई भी जाम होता है पेपर लिख हो जाता है ठीक है ये हम इस जो पेपर लिख हुआ है हम भारत सरकार से मांग करा जाए उसको धंडिक किया जाए इसलिए कि जो नौजवान लड़के कहां कहां से पैसा एक अठ्षा करका फॉर्म भरते हैं अब आद में पता चलता है कि निटक या कोई भी परिछा लिख हो जाता है प ठीक ठीक कारिवारीट की जाने की बात आप कहने देखिए उससे पेड़ तस्वीरे आप देखें किस तरीके से शात्रों में जो गुस्ता है वो यहां पर साफतौर पर नज़र आ रहा है बैरिकेटिंग कर यहां पर एक तरफ शात्रों को रोखने का प्रयास मुन स्कॉर से क्या जा रहा है लेकिन शात्र बेकाबू होते हुए नजर आ रहे हैं हाला कि इस तरीके से शात्रों का गुस्ता जो है वो बढ़ता जा रहा है बैरिकेटिंग को पार करने के कोशिश कर रहे हैं शात्र देखिए हमारे पीछे ये वो तमाम जो छात्र हैं लख्रों विश्विद्याला के गेट पर खड़े हैं और तस्मीरे आपको फिर से एक बार दिखा दे कि तमाम जो छात्र हैं उनको पुलिस रोकने का प्रयास कर रही है कि विश्विद्याला के गेट से बाहर ना आए लेकिन छात्र लगातार हातों में पोस्टर लेकर के NTA का विरोध कर रहे हैं और जिस तरीके से परिशाय रद की गई उसका विरोध कर रहे हैं पुलिस की हर कोशिष है कि छात्र लेकिन चात्रों का ये भी प्रयास है कि वो लोग बैरिकेटिंग तोल करके या उसको नांग करके वो लोग रोड पर आएं और अपना जो पर रदर्शन है वो पूरी तरीके से दिखाएं तो तमाम चात्र जो हैं वो यहां पर डटे हुए हैं सभी तरीके से कोशिशे हो रही है कि किस तरीके जो अपना विरोध प्रदर्शन है उसको बढ़ाया जाए उसको बव दिखाया जाए तमाम जो चात्र है पुलिस को हिरासत पे लेने का भी प्रयास कर रही है लोग जोग मांग हमारी है कि एंटियों को रद किया धर्में प्रदान इस्तीपा दे पूरी तरह से सरकार फेल है आए दिन कोई नो कोई पेपर रिलीक होता रहता है और इसकी आण में नीट का जो पेपर हुआ है भी हाल में उसमें बहुत बड़ा भांडा फोड़ होने वाला उसमें इतने सरकार की खिली उड़ती यह पहले हिरत कर दिया गया है यह हम लोगों के साथ भविसाथ खिलवार किया रहा है सरकार चाहती ही नहीं है कि यह आगया बढ़े और शिच्छा प्राहत करें पगंटा बजाने के लिए आप हाटों में फोस्टा लिये हुँ है क्या बोस्टर में इस्टीफा और में सच्छामंत्री ऑप पैपर यहले रहेह nhất आया है और इनके परिज्यार सब कुष्छे हो हो गई है कब होगी कब जहां चोगी एक महीने के सब रिजल्ट आ जाता है वह लोग लिग हो रहा है उसके बतार रहे हैं अरे जो लोग नहीं चल ला है कि नहीं कि लोग है पेपर लीक करवा रहे हैं और यह बुल्डोजर उस पर चलना चाहिए कि फिच्छा मंतरी की घर पर चलना चाहिए कब तक कब तक हम लोग सहेंगे बुल्डोजर बस गरीबों के उपर चलना चाहिए क्यों यहीं यह बस हमारी मांग है कि स्थीफा दें यह सारे लोग इस तीफा दें और इसका उत्तरदाई को अगर लेख हुआ है तो इसका प्रदर्शन लगातार कर रहे हैं उनसे हम बात करेंगे यह आप पीछे एक बार तस्वीर आपको और दिखा दें कि किस तरीके से पुलिस की जड़ाप हो रही है उन तमाम चात्र चात्राओं से यह लोग चात्र जो है रुखने का प्रयास ने कर रहे हैं और पुलिस का यह प्रदर्शन को जल से जल खतम किया जाए जो इनकी जाहिज मांगे हैं उनको सरकार तक जरूर पहुचा जाएगा लोकल इंटलिएंस यूनिट और तमाम जो स्थानी थाने की फोर्स है वह यहां पर खड़ी हुई लेकिन तस्वीरों में आप साफ तोर से देखिए किस तरी और छात्रा ये दोनों ही उख रहे हैं कि बिल्कुल साफ तोर पर लगातार यहां पर देखिए प्रदरशन जो है वह नसर आ रहे हैं लोटेंगे आपके पास मिशिवा जपेंद्र जी मरसात में लगातार बनें जपेंद्र जी आपने सुना इन बच्छों के सवालों को इन हमने आप होता हुआ दिखना है हमने गलत नहीं का है कि यह बसपा सपा और कांगरिस वारा पोशित गिरों है आज जुआ जो है वो देश के अंदर बहुत एक नाजुक कड़ी होता है उस नाजुक कड़ी का इस्तमाल आप किसी भी सरकार को उसके कारें को भ्रहमित करने के लि आप सिर्फ आरोप लगा रहे हैं पूर्व की सरकारों पर तो आप 10 सालों से हैं सर आपको आई हुए 6 माईने नहीं हुए कि आप यह कहेंगे तो उसमें क्या नया सुना जाए बता ही आपको मैंने पहले भी बोलने दिया आपने तब भी का कि मैं आपको बोलने नहीं दे र ये लोग कोई रातो राज पैदा नहीं हो गए हैं, ये लोग कोई चार साल से पांट साल से पैदा नहीं हो गए हैं, ये 30 साल से ऐसी अरकते करते हैं, और ये सभा बजबा और कॉंग्रेस द्वारा पोशित लोग हैं, जो युगाओं को ब्रहमित करके, आज एक तरफ तो सिक्षा मंतर इस्ती बते दे कि अब बर्जन दिलवा रहे ये वे वैश्था हैं, आप नहीं है, ये कुछ भी कर रहे थे, आप 10 से क्या कर रहे थे, बहुत वक्ता सर्थ, दस साल बहुत होते हैं, और एंटिय के पास आप सप्टा में आपके पूरी पावर हैं, क्यों आखर ये पर लीग अगर लीक हो लगा है तो उसमें तो कहीं न कहीं जो एंट से मधारी ना योगी मोदी तुम्हें काम गरो कुर सी छोड़ा आराम करो तयो तयारी करते हैं अपने मावाप को बोलते हैं कि हमें एक महीने में हमारी पहले से बाजाएगी और यह सरकार उसको रद्ध कर देती है सरमानी चाहिए सिक्षा मंत्री को जो अपने पत्वे बैट करके जो है सरमिंद की महसूस नहीं कर सकता है कि अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए वो दर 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 बासर बेना फालतू का कुतर के पूर्ण जवाब देती है सरमानी चाहिए इसी सरकार को ठीके तो देखें आपर प्रसाशन भी मौझूद है जो लगतार समझानी का प्रयास कर रहा है और नीट के बाद अब नेट की परिक्षा में गरबड़ी की बाद चात्रों का गुस्सा जो है वो फूड का डिकल रहा है हमारे साथ में लगतार जपेंद्री ची बने वे जपेंजी देखें गुस्सा है और इनको इस सबसे मतलब नहीं है कि क्या अन्टिय क्या कर रहा था बस ये जिम्मधारी इनकी बंती भी नहीं है सर ये जिम्मधारी सथा पक्षी बंती जिम्मधारी अन्टिय की बंती है कि आ फिर छो इस बात का ख्याल रखे कि प्र लिक ना होने पाए और अब तो कम से कम जो आपके पूर्व में सथा में रहे वो आब तो जैवीर सिंग मंत्री यूपी सरकार में क्या कुछ कह रहे हैं पेपर लिग को लेकर वो सुनाते हैं आपको पॉलू सुनके उन आमलों से बचाने का योग एक सक्सक्त माध्यम है योग के माध्यम से हम अपने जीवन को कैसे लेकिन लगातार हम अगर देखें तो यहां पर जो विरोध है वो भी देखने को मिल रहा है शात्रों का लेकिन दूसरी और अब पूरा मामला बढ़ता जा रहा है आज सुबा सपाध्यक्ष अकिलेश श्यादफ का भी ट्विट साब ने आया था उनकी और से भी आपर बड़ा हमला बोला गया है जपेंजी अपनी बात को पूरा करिए सब जो लोग इस तरह के कामों में इंवाल्व रहते हैं नकल पूर्टूर्ब में हम सरकारों से हट जाए हम दलों से रख तो वो जो लोग हैं जो बीसीयों सालों से जिरों ने इस तरह से युवाओं के बेविशे से खिलवाड को अपना शगल बना लिया है ठीक है आज हमारी नेतिक जफ्मेवारी बनती है के इंदर में दस साल से हम हैं और अपने आप बताएंगे कि इन Choi अपॉषित है और कितने फंज्रों से यह बार-बार कह रहे हैं कि यह कॉंग्रेस, सपा और बसपा द्वारा पोशित गिरों हैं जिने बेनकाब करकर इनके अंजाम तर पहुंचाना निश्य तोर पर भारतिय जन्ता पार्टी सफल होगी और सरकार यह करके दिखाएं सर अगर यह इनके द्वारा पोशित हो और आप ठीक है बार-बार अपने हर सवाल में यही बात कहतें कि आप सर्फ अपने विरोधी दलों को घेर रहे हैं जबकि मेरा मानना ये है कि कोई भी हो मैं तो कहते हूं ये इनकों भी पकड़िये नहीं तर किसने रोका है ठीक है लोटने चर्चा पर मेनास जी की पास में जाएंगे उससे में तस्वीर देख लेते हैं एक बार फिर से लख लगातार इन शात्रों को रोकने का प्रयास के आजा रहा है याद किस्तनिय प्रसाशन कमान संबहले हुए है और इस तरी कि सीन्सलेवा तरी कि सशाव प्रदेश हो परिक्षाय लीक हो दीक जा रहे हैं उस पर हो नहीं है तो उसको देखर कि आज हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि जो हमाँ सिच्छा मंतर धर्मेंद प्रधान और एंटे की वो चेर्मेन हैं मामी डाला वो इस्तीफा दे और चात्रों के हितने लेकाम करें यह लगातार प्रदर्शन चला है और तमाम जो छात्र वो मैं साथ मौझूद है जैसे कि हार बाल लीक पर रिच्छा होते जा रही है हमको जो अभी यूजिसी नेट के इफ्जाम को वह हुआ है पेपल उसका में इस्तीफा धर्मेंद प्रदा जो इस्तीफा इस्तीफा दे द दिखा रहे हैं कि बस के उपर चल कर एक यूबक कागज जलाने का प्रयास कर रहा है सिदे सिदे आप तस्वीरों दे सकते हैं यह उग्रप दर्शन चात्र का है कि किस तरीके कागज को जलाया जा रहा है और नीचे पुलिस फोर्स खड़ी हुई है और कुछ पुलिस वाले कुछ चात्रों को समझाने के लिए उनको नीचे उतारने के लिए उपर चड़े हुए नीचे पुलिस अधिकारी है कुछ चात्र है तो उपर भी कुछ पुलिस के अफसर है और चात्र है जो उनको मनाने का प्रयास कर रहा है कि इस प्रदर्शन को पूरी तरीके से खतम किय लेकिन आप देख सकते हैं कि छात्रों का जो प्रदर्शन है यूजी सी नेट की भरती परिक्षा को ले करके जो रद किया गया है वो लगातार इस पे अपना विरोज जाहिर कर रहे हैं तमाम जो लोग है वो हमारे साथ अभी भी अब्यारती मौजूद है हम बात करेंगे यह कि यह गरी परिवार से बच्चे आते हैं कोई किसी संग्ठन से ने जुड़े हैं यह कोई रडी थिक संवंळ से ने जुड़े हैं बिरोज करा रहे हैं यह pseudo मन कि रॉटailed बार निट की लिक कराता है और ये नेट जीयरब की पेपर लीक करा देता है शरम आने चाहिए 24 गंटा भी नहीं होते हैं और पेपर लीक हो जाता है CBI की जाज बढ़ा जाती है लेकिन उसमें कोई दोसी होता है तो उसको कोई कारवाई नहीं होती है ये सरकार के लोग बैटे वुआ हैं जो खुदी सब कुछ करते हैं टेंडर भी खुदी पास होता है और खुदी खा जाते हैं जाज भी खुदी बठाते हैं खुदी रफदा पकड़ दिये जाता है गरीब बच्चे विचारे पस्ते रहते हैं जो डेर सो रुपई मजदूरी करकर के वह अपना फीज बढ़ते हैं उनको सरम नहीं आती बिल्कुल भी जाच की दे दी गए ना सुपारा नहीं है सीप्याइगी जाच होगी तो वह उन्हीं के लोग है निकलेंगे भी उन्हीं के लोग बात में पेटियां देकर के छोड़ दे आएंगे कुछ नहीं होगा अधीज दैस का प्रदान मंतनी लीग होता है उसी देज में पेपर हमेशा लीख होता है और यह को घटना नहीं है उप्योष प्लाव से सिचक भड़ती हैं तमाम ऐसी चीजा हैं जो हमेशा लीख होती रहती है जात पूरे गर्मी पसीने में जाता है एक्जाम देकर क्याता प्रदर्शन जारी हम बात कर रहे हैं यू सीजी नेट पेपर लीक मामले को लेकर लगतार गुस्टा और प्रदर्शन लगनों में शात्रों के द्वारा देखने को मल रहा है यह तस्वीर लखनो यूणिवरसिटी के बीतर की तस्वीर आपको हम दखा रहे हैं आप देखें कि ओर से बड़ा प्रदर्शन जो है वो लगतार किया जारा है और गुस्से में शात्रन नजर आ रहे हैं अलाके स्थानिया प्रसाशन यहां पर मौके पर मौझूद है और रोकने का पूरा प्रयास जो है वो भी किया जारा है तो क्या NTA की खिलाफ आक्शन होगा यह सत्ता में जो सरकारे रही उनके द्वारा पोशित यह माफिया है लेकिन एक तरफ शात्र है जिनको इस सबसे कोई मतलब नहीं है वो सर्फ चाहते हैं तो उन लोगों पर एक्शन जिनकी और से यह काम किया गया और साथ ही साथ खुद के लिए न्याए है हम सबसे पहले आपके मध्धम से केंद्र सरकार से मांग करते हैं तक काल मंत्री को इस सिफा दे देना चाहिए नौजवान इवाव भविश्च के साथ खिलवार जो सरकार करा ली है इसकी गोर निंदा हम लोग करते हैं कल उत्तर प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी के हमारे अध्धाच पूर मंत्री अजयराय के निर्देश पर कल उत्तर प्रदेश में हर जीला मुख्याले पर जोड़दार प्रदर्शन होगा यह हमारे प्रदेश अध्धाजी के आवन है यह बाजपा की सरकार में कोई भी घटना हो जाती है चाहे रेल भी घटना हो जाएगी कुछ भी हो जाएगा मगए इनके मंतरी आज तक कभी इस्तिफाद नहीं गिये हैं यह नौजवान जो महंगाई के पीडियेट में कितने सिच्छा इतना महंगा है कि परिवार के लोग कैसे अपने बच्चों को पढ़ाते हैं उनके भविश की लिए सोचते हैं कि हमारे लड़के आगे भविश कि शुधर है मगए यह सरकार कि एक दम इवाओं के लिए कुछ भी नहीं सोचती है ठीक है आज माने मंतरी जी को तकाल अपने सी शिफा देदना चाहिए यह नौजवान जो लड़के हमारे आज हम इसके साथ खिलवार कर रहे हैं यह बहुत ही घिनूनी काम है आरोप दिख यहां पर प्रदर्शन जो है वो बढ़ता जा रहा है शिवा हमारे साथ में मौज़द शिवा प्रसार्शन अभी आँपर देखे सक्त्रूप अपना रहा है शात्रूप को रोकने के लिए बताया जाए कि इन सब को पकड़ कर अलग किया जा रहा है तो श्री ने इने रोकने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन जो चात्र चात्रा यहां पर शुरूआत से विरोत प्रदर्शन कर रहे हैं वो इस प्रदर्शन को खत्म नहीं करना चाते हैं तमाम लोग बैरिकेटिंग तोल करके सड़क पर आना चाते हैं आगे आना चाते हैं लेकिन पुलिस प दशनकारी है वो आगे ना आए तो फिलाल तमाम जो पुलिस कर्मी है पीएसी के जो बल है वो इनको यहां से हिरासत में लेकर के इको गार्डेन जो लखनों में धर्ना स्थाल है वहां पर बेजने का प्रयास कर रहा है लेकिन चात्र अभी इस बात को मानने को फिलाल तयार नहीं है तो और हम देख पा रहे हैं शिवा की गुस्सा जो है वो भी देखा जा रहा है लेकिन इन सभी को बस में बिठाया जा रहा है क्या इन यह से हटाने की कोशिश है फिलाल प्रसाशन की देखें तमाम जो छात रहें वो इस बसों में मौझूद है हम उनसे बाद भी फिर दुबारा करेंगे क्या क्या कहेंगे कारण यह है कि लगातार जो एक दो साल से दस से जादा पेपर लीग हुए हैं और यह कल मैं खुद अब बेरती हुए एंटिये का नेट का उसमें मैं खुद 50 डिग्री टेंपरेचर में पेपर देने गया मुझे पूछो क्या भी दीदी मेरे उपर घरवालों का फोन आ रहा बेटा कैसा पेपर हुआ और यह लोग क्या कहते पेपर को रद कर दिये वाई दार यूजी जी नीट वाले छात्र नीट वाले छात्र बीस से जाएज अच्छा पर मर्च यह और इन लोगों पेपर भु रद नहीं किया वर इसंखेपर्ण मिलने जी कि आपके पास साच नहीं है अभी तक आप साच नहीं चुटा पाए लानत है इसी सरकार पर एसी सरकार की सिच्छा मंत्री पर मैं तो कहता हूं योगी मोधी तुम्हें काम करो और कुर्सी छोड़ो आराम करो तुम आप चले आओ इस्तिपा की मांग है चांच यह लोग नहीं कर पाएंगे चांच करते तो इतने जादा पेपर लिग नहीं होते बच्चा पुलिस का पर दे क्या आता है यह सरकार बच्चों को न्याज पाएगी हमारी आवाज को दबाये जाता है जब हम लोग अपना धरना पर दसने देखें यह दो तमाम चात्रते यहां से अभी फिलाल इनको इको गार्डन ले जाए गया है जो धरना इसतल है लकनों का आइसाई तोर पर उन्हें अभी फिलाल यहीं रखा जाए लेकिन लकनों विश्विद्याले के जो तमाम संगठन है उसमें के यह चात्रते चाए NSUI हो या फिर आइसा हो या फिर चात्रसंग के लोग हो सभी लोग NTA रत करने की मांग को लेकर के लगातार 12 बजे से यहां पर प्रदेशन कर रहे थे और भारी पुलिस पोर्स ने इने रोकने के लिए यहां पर अपना पहरा निभा रखा था लेकिन चात्र रोकते और उनका बा परिक्षा दिये है और अब उनकी परिक्षा रद हो गई है तो सालों की मेनत है उस पर फानी फिरा है फिलाल साफ तौर पर सालों के मेनत पर पानी फिलक्या लेकिन बच्चे भी नाराज नजर आहें जो शात्र हैं वापस अपनी चर्चा पर की और बढ़ते है ।ेक्डि जो विद्यारती आपके जो ये परिक्षार्थी हैं अगर यही ऐसा कह रहे हैं तो फिर आप कैसे बाकी लोगों पर आरोप लगाते रहेंगे अब सत्ता में हैं एक्षन लीचे सर अब वो वक्त तोड़ी है कि आप ये कहेंगे कि उनके द्वारा पोशित नहीं या उन्हों न नाम चल रहे हैं जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन में ये माना है कि हाँ हमने पेपर लीग किया और उन्हें पेपर लीग कराने में अंदर से कहां कहां से उन्हें मदद मिली कहां से नहीं मिली ये ओन स्क्रीन ही सारा केल शामिल हो रहा है ये और हम पहले से कह रहे हैं आप शातर नेताओं के बयानों को देख लें किस तरह से NDA की कॉम्मेंट को सरकार को टार्गेट करने का परियास किया जा रहा है हम बार बार कह रहे हैं हम अपने वक्तवे पे आज भी अडिक हैं ये नाम पर दर्शित कर रहे हैं कि किसी का लालू यादत के बेटे से संब्ध है कि किसी का कहा संब्ध है ये आपके ओन स्क्रीन में सब चल रहा है हम गलत हमारा वक्तवे नहीं है कि ये सपा बसपा कॉंगरेस और इनकी स्योगी दौन दौबारा पोशित गिरोहों के लोग हैं जो आजेंटिये सरकार को बदनाम करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं काम कर रह और इने इनके मुकाम तक महुचाना और भविशे में युवाओं के चात्रों के भविशे से खिलवार करने वालों को हम तो कहते हैं फाची पर चढ़ा देना चाहिए जिन युवाओं से ये खिलवार करते हैं उनकी भिर नहीं डालते ना चाहिए ताकि इने वो भिर सजा इस बिल्कुल चीक कह रहे हैं आप हम भी चाहते कि सक्ट आक्शन हो और हमें तो इस बात से भी फर्क नहीं पढ़ता कि पेपर लिग करने वाला शक्स किसी राजनतिक पार्टी का है या कोई भी शक्स है हमें फर्क इस बात से पढ़ रहा है कि पहले आप उसे पकड़ियों इ पर इनके दर के लोग है कि आप लोगों को क्या परिक्षार्थियों को इस बात से वाकरी फर्क पड़ता है या आप सिर्फ यह चाहते हैं कि पेपर जो दिया जाए उसका नतीशा आया उसके बाद जिसका इंतजार जो नौकरी का इंतजार आप लोग करते हैं वो मिले या पेपर देने के बाद पेपर लीक और रद्द हो जाए लेकिन इससे मेरा कोई करने के लिए मैं परिशा क्या हूं मुझे उसका परडाम चाहिए लेकिन ये तो साफ होना चाहिए ना कि जो लोग इन चात्रों के भविषय से खिलवार कर रहे हैं पूरवर्ती ये पोशित लोग है और पोशित लोगों को चात्रों का ही पेपर लीक करने में इस्तमाल करते ह हैं वो जो नेक्स पिछले तीसीयों सालों किये काम कर रहा है और जिर्ट जो राजनेती करण मुध्देका करके सरकार को बनराम करने का काम कर रहे हैं जुभाव का बेज़ा इस्तमाल कर रहे हैं तो निशित तोर पर क्या इन लोगोंगों को ऐसे दोशियों को आप भी आप चाहते हैं सब्सक्राइब अब तक एक्षिन क्यों नहीं लगा है हाला कि आरोपुरों ने बड़े आप पर लगाए देखे जपेंजी की और से काफी कुछ कहा गया है कि देखिए ये बीजेपी सरकार के लोग सचप्ल ok फारती जनता प्रफिक की विफलता था कि पर्फिक की विफलता थे हैं जबाए दिखें विफलता फिलहाल की नज़र आ रही है विफलता ये अंटिय की है जो पुरी तरीके से आपपर सुरक्षत पेपर नहीं करा आपा रहा है पेपर लीग हो रहे हैं जमधारी आपकी सत्तां में आप हैं एंटी आपके हथो में है इसलिए आप बच्चों के भविश्चे के साथ खिलवार मत कीजिए जो पेपर देने के लिए उनका से कम पेपरों को जोडने के लिए और लखना उसे एक बार फिर से तस्वीरें दिखाते हैं चहांपर आप देखें किस तरीके से शात्रों के ओर से प्रदर्शन लगाता जारे शिवा किसी बीच हमारे साथ मैं शिवा करू कर देखें हमारे साथ यही पर शात्रा मौजूद हैं जो पीस डी के बैट का मामला भी चली रहा है नीट का मामला अब बच्चे इतने परेशान है बीस बीच फचीस पचीस लाग में पेपर खरी देगा हम लोगों को सच बात है कि अंदेशा था कि हो सकता हमारे निट के पेपर के साथ भी है यह और एक दिन बाद हमारा यह अंदिसा सहीं होगा कल रात में हमें सूषना मिल गई की एक इंसल हो गया सवाल इस सरकार पर आप सरकार का इतिहास हम 14 से उठा के देख ले सरकार कोई भी परिक्षा बिना पेपर लीक हुए नहीं करा पारें नेट जैसे इतनी जरूरी परिक्षा नेट जैसे को फ्रस्टेट किया आपने उनके पैसे बरबाद है वो तैयारी कर रहें वो कोचिंग कर रहें सेंटर पर जाके एक्जाम दे रहें उनके पेरेंट्स परिशान हो रहे हम लोग खुद परसो जाकर के पेपर में इतने गर्मी में जाके एक्जाम दिये 200-300-400 किलिमेटर दूर स 50 डिग्री पारा है वो भी बीना पंक्रे के हमने एक्जाम दिया कोई सुवीधा नहीं थी पानी पीने के सुवीधा नहीं थी और आप देंको जितने भी प्रजियोगी परिक्षा हो रहे हैं सारी ली को रहे है तो यह सरकार कर क्या रहिए इसर्फ क्या इनको दंगे कराना प्रदान प्रदान इतना खराब रिपोर्ट काड़ होते वे उन्हें ने सारे युनिवरसिटी ओकी फीसे बढ़ाई है नई सिक्षा जी नीती जैसे इसको बेचने वाली नीती नोने 2020 में बनाई है और अब यह अपना कारिकार संभालते ही इतने एक्जाम उनके लीक हो गए तो आप CPI जाज का ढोंग कर लो आपकी सरकार आपकी एजैंसी बोल देगी कुछ नहीं हुआ था या कोई responsible वक्ती नहीं पकड़ा जाएगा परिशान कौन हुआ हमारे जैसे लाखो बच्चे हम सोचते हैं कि मैनों तैयारी करते हैं पूरी जिंदगी जीना छोड़ देते ह आप देखें सिर्फ किताबों में कुछ हैं मैं सिर्फ तारी कर रहे और उनके साथ यह सरकार यह करती है एंटी जैसे जैसी जैसी जी इतनी निकमी जैसी उसको तमाम एक्जाम कराने की अनुमति क्यों दी जा रही है नीट जब लीख हुआ उनके यह हेड को बना दिया गया जैसी जैसे जैसी जैसे जैसी को हटाया जाए और जो यह बामी डाला जगदीश कुमर युजी से की चेर्मेन बने बैठे हैं जो 18 तरही को ट्वीट करते कि हमने बहुत अच्छे सा एक्जाम करा दिया और उननीज को पता चलता यह हालत है वो भी स्तीफा दे और जो हमारे एक पोस्ट नहीं दिख जाएगा एक बयान उनका नहीं दिख जाएगा सिर्फ हिंदो मुस्लिम करना मोदी जी का प्रचार करना यही हमारे एजुकेशन मिनिस्टर का काम है बच्चे मरे जा रहे हैं और यहां देखे पुलिस प्रसासन हम वाजिब मांग कर रहे हैं कि हमारे हमारे वापर जो गलत हो रहा है आप हमको प्रोटेस्ट करने हैं हमारा बेसिक राइट है हमारा कंस्टिउचनल राइट है हमको समविधान नहीं हग दिया किसी सरकार पुलिस पर सासने नहीं दिया और यहीं वर्दिधारी जो खुद एक एक्जाम पास करके आए हैं बहले कि वह बच्चो चुप करा देंगे वर्दी कादर दिखा देंगे डंडे कादर दिखा देंगे बाते लीक हुई उसमें सीबियाई जांच हुई लेकिन केंद्र सरकार उससीबियाई जाच से आखिर कार क्या जा पाएगा दूसरी ओर Constitution ने इनको धन्ना प्रदशन का हग दे रखा है विरोध प्रदशन का हग देखा है उस पर इंका कहना है कि जो साती धन्ना प्रदशन करते हैं उनको पुलिस वाले उठा करके डिटेन करके ले जा करके धन्ना इस्तल छोड़ भी की थी कि सरकार ने बहुत अच्छी नीतिया बनाई है लेकिन जब एक और युवाओं की इस तरीके से परिक्षा फेल हो जाती है तो उनका गुस्सा भी सिस्तर पे देखना जरूरी है तो फिलाल जो तमांग जुशा भी हो जाता है शिवा क्यूंकि जिस तरीके से शात् चात्रों का लगातार बढ़ता जा रहा है बहुत शुक्र आप सभी का हमारे साथ जोड़ने के लिए अपनी बात रखने के तो नीट की बाद अब नेट की परिक्षा में गडबड़ी देखड़े को मिले है और जिसके बाद चात्रों का गुस्सा आज कुल कर सड़को पर स अबनी आया है देश भर में इसको लेकर विरूध लगातार जारी है मैस एक दिन के बितर 18 जून को परिक्षा होती है और 19 जून को परिक्षा रद्द कर दी जाती है जिसके बाद गुस्ते में परिक्षारती निज़रा है मुद्ध की बात मैं आज अतना है तुमाम बड़ अखेशोर प्रश्स